एक और सिंपल क्वेश्चन और एसेट्स रीवैल्यूएशन। पहले एसेट्स रीवैल्यूएशन का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट या क्वेश्चन के साथ ही देख लें, क्वेश्चन के साथ ही देख लेंगे, वहीं पे मैं बता दूंगा इसका क्या ट्रीटमेंट रहता है। तो एसेट्स रीवैल्यूएशन फिर से अगेन वही बैलेंस शीट हम साइड में बना लेंगे रफली। और सबसे पहले तो देखो एडजस्टमेंट तो मुद्दा बाद का आता है, पहले हमें एमआई और गुडविल पे काम करना होता है, ठीक है। क्वेश्चन में क्या कहता है सर? क्वेश्चन में कहता है एक चार दो हजार उन्नीस को प्रॉफिट वाई लिमिटेड शो 8000। इसका मतलब जो वाई लिमिटेड है ये एक एस कंपनी है और एक्स लिमिटेड एक एच लिमिटेड है। कहता है इसका प्रॉफिट एक चार को, यानी मैं टाइमलाइन बना लेता हूँ, टाइमलाइन बनाने से मेरे लिए थोड़ा आसान हो जाता है समझाना। टाइमलाइन क्या है, एक समय बना लेते हैं कहाँ से कहाँ तक का काम हो रहा है। तो सर एक यहाँ पे डेट है और एक यहाँ पे डेट है। सर यहाँ वाली जो डेट है ना, बैलेंस शीट 31 मार्च 2020 की है, तो यानी स्टार्ट हो रहा होगा वो एक चार दो हजार उन्नीस और एंड हो रहा होगा इकतीस तीन दो हजार बीस। क्लियर? ये बना दी हमने डेट। क्लियर है? ठीक है। चलिए सर इस डेट पे कहता है जी हमारा जो प्रॉफिट था ना इस डेट पे, इस डेट पे प्रॉफिट था वो कितने का था सर? 8000 का, ठीक है। और क्वेश्चन में मजे की बात देखोगे रिजर्व है नहीं, सिर्फ और सिर्फ क्या है, सरप्लस है, तो ये थोड़ा सा मेरे लिए काम इजी हो जाता है। आगे कहता है and equipment of Y limited, Y limited का कोई इक्विपमेंट है, यानी ये बात कर रहा है इसकी, वाई लिमिटेड का equipment, equipment, equipment was revalued by X limited. X ने क्या बोला, होल्डिंग ने बोला भाई मैं तेरे इक्विपमेंट को ओवर वैल्यूड कर रखा है, उसको मैं दोबारा से वैल्यूड करूंगा। तो इसको जब वैल्यूड किया गया तो क्या पाया गया सर, ये अबव द बुक वैल्यू 1 लाख, जो कि 20% अबव करा, यानी 1 लाख रुपए वैल्यूएशन करने के बाद 20% अबव करा, जो कि जितना भी होता है 1 लाख का 20% 20,000 रुपए आ रहा है, अभी हम देखेंगे बाद में। But no such adjustment made books, books में नहीं है, तो हम तो रिवैल्यूएशन वाले तो बाद में एक एंट्री क्या होना है उसको देख लेंगे। पहले हम एम माइनॉरिटी इंटरेस्ट का प्रॉफिट और गुडविल का काम कर लें। तो सर आपको देखोगे यहां पे रिजर्व दिखा रहा है 20,000, तो सिंपल सी बात है सर अगर इस डेट का 8 है तो आप मुझे बताइए कि यहां से लेके यहां तक का प्रॉफिट क्या रहा होगा, कौन बता सकता है बताओ? यहां से यहां तक का प्रॉफिट क्या रहेगा?
अगर इस डेट का आठ है और इस डेट के बैलेंस शीट पे क्या कह रहा है? ट्वेंटी है, तो यहाँ से यहाँ तक का प्रॉफिट क्या होगा? बारह हजार। वेरी सिंपल, कितने होंगे? तो और कंपनी कब खरीदा गया? इसी डेट पे खरीदा गया। कुछ ना बोला हो ना तो समझ लेना कि स्टार्टिंग डेट पे खरीद लिया है, कुछ ना बोला हो तो अजम्पशन है ये। तो सर यहाँ से यहाँ तक का प्रॉफिट कितना है? बारह हजार। बारह हजार के हिसाब से देखा जाए तो ये वाला सारा प्रॉफिट कौन सा माने हम? पोस्ट, ठीक है। और ये वाला प्रॉफिट क्या होगा? प्री, ठीक है। अब ना हमारा एसेट्स, कोई भी एसेट्स, कोई भी एसेट्स होगा उसका रीवैल्यूएशन होगा तो यहाँ पे आपके दो काम हो सकते हैं, या तो वो इंक्रीज हो सकता है या फिर डिक्रीज हो सकता है। ध्यान दीजिएगा, या तो इंक्रीज, अगर इंक्रीज होगा तब भी प्री से कंसीडर किया जाएगा और डिक्रीज होगा तब भी प्री से कंसीडर किया जाएगा वो, क्योंकि वैल्यूएशन जो किया है वो पुराने वाली बातों पे किया है, नई वाली बातों पे नहीं किया, तो प्री से किया जाएगा। अगर इंक्रीज होगा तो प्री के प्रॉफिट में ऐड हो जाएगा, अगर डिक्रीज होगा तो प्री के प्रॉफिट में क्या होगा? माइनस हो जाएगा। अब मान लेते हैं मेरा एसेट्स एक एक लाख का था और टेन परसेंट डेप्रीशिएशन है, ठीक है, तो मैं डेप्रीशिएशन एक लाख पे मैं चार्ज कर चुका। नई कंपनी आई और उसने बोला भाई इस एक लाख को एक लाख बीस हजार रुपए करो, एक लाख को एक बीस, तो बीस हजार को जो प्रॉफिट है वो किसमें चला जाएगा? प्री वाले में। लेकिन जो बीस हजार रुपए तुमने बढ़ा दिए हैं एसेट्स को, इसके ऊपर डेप भी तो लगेगा, और जो डेप लगेगा वो लगेगा हमेशा करंट ईयर में। डेप कहाँ लगेगा हमेशा? क्योंकि पुराने पे डेप नहीं लगाएँगे ना, हम करंट ईयर में बढ़ा के चल रहे हैं तो करंट ईयर में डेप लगाएँगे, जो नए property plant equipment A S ten है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो जब कभी भी डेप की बारी आएगी ना तो आपने डेप क्या करना है, हमेशा पोस्ट वाले में से माइनस करना है। तो यहाँ दो बातें ध्यान रखना, जो एसेट्स का रीवैल्यूएशन से एडजस्टमेंट लगेगा, माइनस हो चाहे प्लस हो, कहाँ से होगा? प्री में, और उसके ऊपर अगर डेप्रीशिएशन लगाना हो तो कहाँ जाएगा? पोस्ट में। अब देखिए डेप्रीशिएशन हो सकता है हमारा एसेट्स इंक्रीज हुआ तो डेप्रीशिएशन क्या होगा, वो भी तो माइनस हो जाएगा पोस्ट वाले में से। अगर हमारा एसेट डिक्रीज हुआ तो डेप्रीशिएशन भी क्या होगा, और डेप्रीशिएशन डिक्रीज का मतलब पोस्ट वाले प्रॉफिट में ऐड कर देंगे। समझ में आई बात आपको? तो इतनी से कहानी ये छोटी सी है जो कि आपने अगर समझ लिया है, और यही ध्यान रखना है कि सर यहाँ पे दो ही कहानी है, और वो दो कहानी है कि अगर डेप्रीशिएशन हुआ तो पोस्ट से कंसीडर करेंगे, और अगर हमारा रीवैल्यूएशन का इफेक्ट हुआ तो वो प्री में लेके जाएँगे। तो सर यहाँ पे देखिए, सबसे पहले कि कहता है कि क्वेश्चन में कि हमारा वैल्यूएशन 20% अबव हुआ एक लाख का, और आप देखेंगे बुक वैल्यू में नाउ इसने कंसीडर किया हुआ है कितने, पिचानवे हजार, और ये जो बैलेंस शीट है वो है इकतीस मार्च को, और इन दोनों की जो बातचीत हुई है ना वो इस डेट पे हुई है, वैल्यूएशन बढ़ाएँगे घटाएँगे इस डेट पे हुई बात। तो इसका मतलब इस डेट पे एक लाख तो डन हो गया था, लेकिन इस डेट तक आते आते उसने बोला कि हो गया पिचानवे, तो इसका मतलब पाँच हजार का करंट ईयर का डेप लग चुका है पूरे पे। अगर पाँच हजार करंट ईयर का डेप लग चुका है तो सर यहाँ पे अगर मैं आपसे पूछूँ सिंपल सी बात कि सर अगर पाँच हजार करंट तो डेप्रीशिएशन रेट निकल सकता है क्या? अगर आपका एक लाख वैल्यू था ना, वो कह रहे हो कि सर पिचानवे का अब है, तो इसका मतलब डेप्रीशिएशन कितना है पाँच हजार, और एक लाख पे ही तो पाँच लगाया हुआ तो रेट कितना होगा पाँच परसेंट, यानी हमारे वैल्यूएशन में इंक्रीमेंट कितना हुआ बीस परसेंट अब, यानी बीस हजार रुपए। तो सर बीस हजार रुपए अगर हमारा वैल्यूएशन इंक्रीज होता है तो क्या करें हम सर, बताएँ क्या करें? तो वेरी वेरी सिंपल, बीस हजार रुपए एक तो इसमें ऐड करो सर। मैंने कहा ना वैल्यूएशन होगा तो किसमें ऐड होगा, प्री में, और इसी बीस का डेप्रीशिएशन भी लगा है, क्योंकि हम एक लाख वाले डेप्रीशिएशन को तो फैक्टर कर चुके हैं, लेकिन जो बढ़ा हुआ वैल्यू है उसके डेप्रीशिएशन वो नहीं करा। अगर आपका रेट पाँच परसेंट है तो बीस हजार रुपए के ऊपर पाँच परसेंट के हिसाब से डेप आप भूल चुके हो, नहीं एडजस्टमेंट किया है, जो कि कितना आ रहा है एक हजार। एक हजार कहाँ से माइनस कर देंगे सर, एक हजार यहाँ से माइनस करेंगे, यानी सही मायने में देखा जाए सर तो पोस्ट का जो प्रॉफिट आप बोलोगे ना, वो बोलोगे सर पोस्ट का प्रॉफिट कितना है, खत्म, क्वेश्चन खत्म, और कुछ नहीं बचा क्वेश्चन में जान। समझ में आई बात आपको, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक, ठीक है। अब फटाफट से हम एमआई और जो भी हम निकालते हैं वो निकाल लेते हैं। बस आपको ध्यान क्या लिखना है, मैं लिख भी दूँगा ताकि आपको याद रहे। इसके दो टुकड़े हो जाने हैं सर, एक टुकड़ा जाना है होल्डिंग के हिस्से में और एक टुकड़ा जाना है एमआई के हिस्से में, माइनॉरिटी इंटरेस्ट। इसके भी दो टुकड़े हो जाने हैं, एक जाना है होल्डिंग के हिस्से में और एक जाना है माइनॉरिटी के हिस्से में। अब सर इसका निकालिए। अब होल्डिंग और माइनॉरिटी का इंटरेस्ट देखिए, नब्बे हजार शेयर है, यहाँ एक लाख था तो नाइन इस टू वन का रेशो बन के आया है। नाइन इस टू वन बांटिए, ये अट्ठाईस हजार हो जाएगा ना। नाइन इस टू वन में बताइए क्या आता है, पच्चीस दो सौ, और ये पच्चीस दो सौ, और ये पच्चीस दो सौ, और ये कितने आए? दो हजार आठ सौ, ट्वेंटी एट हंड्रेड, ठीक है, ये आ गया ट्वेंटी एट हंड्रेड। अब इसको कर लीजिए दो भाग में, तो ये आ जाएगा निन्यानवे सौ और ये ग्यारह सौ। किसी को कोई दिक्कत, कोई समस्या है बताइए। अब निकाल ले शेयर, और कुछ तो है नहीं, डेप्रीशिएशन भी ले चुके हैं, एसेट्स का रीवैल्यूएशन का भी पार्ट हम ले चुके हैं। अब हम सीधा यहाँ पे निकाल देते हैं सी ओ सी। सी ओ सी में फिर से क्या लेंगे, equity share capital plus reserve है ही नहीं तो सरप्लस प्लस, तो सर यहाँ पे जो बनेगा इक्विटी शेयर नब्बे, सरप्लस में बनेगा आपने बताया पच्चीस दो सौ ले लो सर। ये वाला पार्ट तो जाएगा नहीं क्योंकि ये पोस्ट वाला पार्ट है और पोस्ट वाला तो सरप्लस में जाएगा। तो टोटल कितने हो गए, पच्चीस के एक लाख दो सौ। और सर इन्वेस्टमेंट माइनस कर दो, इन्वेस्टमेंट कितने का था सर, वन फोर्टी, वन फोर्टी था ना इन्वेस्टमेंट, तो चौबीस हजार आठ सौ क्या आ गया सर, चौबीस हजार आठ सौ गुडविल आ गया, ठीक है। एमआई निकाल ले सर, एमआई होगा equity share capital plus surplus. Sir equity share capital दस हजार प्लस सरप्लस अट्ठाईस सौ और प्लस सरप्लस ग्यारह सौ, क्या आ रहा है तेरह हजार नौ सौ। ये दोनों बातें तो निकाल चुके हैं और क्वेश्चन में कुछ बचा ही नहीं। एसेट्स में थोड़ा, एसेट्स के अंदर कोई भी वैल्यूएशन होगा नहीं, जो दे रखा है वैसे ही रहेगा। चलिए हम एक इसी के साथ साथ इसका फटाफट से सॉल्यूशन भी कर लेते हैं। कोई डाउट है तो फिर से अगेन मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, नहीं तो क्या बातें याद रखना है। रिमेंबर वैल्यूएशन ऑफ एसेट चाहे वेदर इंक्रीज और डिक्रीज, देन एडजस्ट कहां से होगा सर, ये प्री से, प्री प्रॉफिट से, ठीक है। एंड इस पे होने वाला डेप्रीशिएशन कहां से एडजस्ट होगा सर, डेप्रीशिएशन को पोस्ट से, और पूरा डेप्रीशिएशन नहीं, जितना वैल्यूएशन से इंक्रीज हुआ है सिर्फ उसका डेप्रीशिएशन।
वैसे तो डेप्रीशिएशन कितना लग रहा था? पाँच हजार। क्या मैंने पाँच हजार का एडजस्टमेंट मारा? नहीं, मैंने मारा सिर्फ एक हजार का। अब नए बैलेंस शीट में जो मेरा ये पिचानवे दिख रहा है, ये एसेट्स भी कहीं ना कहीं गलत होगा, क्योंकि इसमें एक हजार का डेप माइनस ही नहीं हुआ है। तो अभी देखिए हम नए कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाते हैं तो क्या रहेगा। कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनाते हैं, अगेन कह रहा हूं आपको सारे नोट्स बनाने हैं। चलिए, अरे एक सेकेंड, चलिए देखें सर, फटाफट से करते हैं खत्म इसको। सर ये तो रहेगा चार लाख। अब सरप्लस की बात करते हैं, इसका पचास तो पूरा ही रहेगा और इसका कितना जुड़ जाएगा और पोस्ट वाला निन्यानवे, तो पचास और निन्यानवे, हाँ कितने बताएँ। इसके बाद बात करते हैं करंट लाइबिलिटी, यहाँ पे एम आई आ जाएगा, एम आई लिख रहा हूं मैं यहाँ पे, जो मेरे पास स्पेस नहीं है, पूरी बैलेंस शीट बनाया नहीं मैंने। एम आई आ जाएगा सर तेरह। करंट लाइबिलिटी में कोई बदलाव है नहीं, सात पचास आठ सात, हाँ बारह लाख, बहुत ज्यादा हो गया ये तो। ये लो जी लाइबिलिटी खत्म। अब बात कर लेते हैं एसेट्स। एसेट्स को दूसरे रंग से लिख लेते हैं। सर एसेट्स में क्या आएगा, ये ढाई लाख और पिचानवे, पिचानवे नहीं लेना अब आपको, कितना एक हजार, देखो पांच तो डेप लग चुका है, लेकिन टोटल डेप ध्यान से देखो तो छह होना चाहिए, तो अब चौरानवे लेंगे हम, तो इन दोनों को देखा जाए तो चौरानवे लेंगे, तो ढाई लाख और चौरानवे कितना आएगा बताओ, थ्री। भाई कैलकुलेटर आप लोगों का हाथ साफ नहीं है, पेपर होगा नहीं आपसे। इन्वेस्टमेंट कैंसिल हो जाएगा, इसके जगह गुडविल आ जाएगा, और गुडविल कितना आ गया हमारा, और मैं कई बार क्वेश्चन में कह रहा हूं इसकी जगह गुडविल आ जाएगा, तो एग्जाम में भी आप ये मत कर देना, एग्जाम के अंदर जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में फॉर्मेट है या जो बच्चा बुक दिख रहा है उसी के हिसाब से वर्किंग नोट अपनी इच्छा से करिए, लेकिन नोट्स टू अकाउंट्स और एडजस्टमेंट आपको वही फॉर्मेट फॉलो करना होगा। ये तो मैं सिर्फ रफली करके दिखा रहा हूं आपको, इस बात का ध्यान रखिएगा।
चलिए करंट एसेट्स कितने का आ जाएगा? तीन लाख, ये आठ पांच तेरह, तेरह लाख पंद्रह हजार, क्या तीन चौवालीस आएगा? ये तीन चौवालीस कर देते हैं, ये वाला हिस्सा, ठीक है। जोड़ लीजिए फटाफट से, ये क्वेश्चन भी डन, जोड़ के बताइए जल्दी। और ये चैप्टर छोड़ के नहीं आना आपको एग्जाम में, इससे ज्यादा होगा नहीं। पंद्रह नंबर फिक्स है, फाइनल अकाउंट पंद्रह नंबर फिक्स है, कैश फ्लो दस नंबर का फिक्स है, सत्रह लाख तीन हजार और इसका, ठीक है ना। एग्जाम के अंदर स्पेसिफिक शेयर कैपिटल वाला चैप्टर नहीं छोड़ना, इसॉप करके जाना, इसॉप एग्जाम में आएगा। तीन दिन बचे हैं, तीन दिन के हिसाब से स्ट्रेटेजी बनाओ और फटाफट खत्म करो रिवीजन में। कोई दूसरा सब्जेक्ट तो हाथ ही नहीं लगाना ना, क्योंकि एक हफ्ते बाद पेपर है। कितने का डिफरेंस है? अच्छा बीस हमने एसेट्स को भी नहीं बढ़ाया ना, एसेट्स के वैल्यूएशन में भी तो बीस बढ़ेगा, क्योंकि बीस हजार अबव होगा तो बीस हजार होगा तो ये चौसठ हो जाएगा। समझ में आई बात आपको? ठीक है ना, चौसठ आ जाएगा। तो आप ध्यान दिया आपने, एसेट्स पे भी इंपैक्ट आया। एसेट्स में क्या इंपैक्ट आया? कहता है कि सर एक लाख रुपए का एसेट्स था, बीस परसेंट अबव बुक वैल्यू करना है, बीस परसेंट अबव करेंगे तो बीस परसेंट हमारा आ जाएगा कितने, बीस हजार रुपए। ठीक है, समझ गए ये? चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं फिर।